नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel success Guru Mantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा कि रीतिकालीन चार कवियों के बारे में कल के वीडियो में हमने बात कर ली थी, आज हम बात करेंगे पांचवें कवि के बारे में, मंडन के बारे में। उसके पहले मैं अपने सभी कमेंट जो मुझे कमेंट करते हैं अच्छे अच्छे, क्योंकि ये वीडियो मैं पहले से बना कर रख रही हूँ इसलिए नाम नहीं पढ़ पा रही हूँ, सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद, सभी व्यूअर्स को और सभी सब्सक्राइबर को थैंक यू वेरी मच. चलिए शुरू करते हैं। मंडन ये जैतपुर बुंदेलखंड के रहने वाले थे और संवत 1716 में राजा मंगत सिंह के दरबार में वर्तमान थे। अब देखिए यहाँ पे ये जो मंडन है ये मंगद के यहाँ थे, काफ़ी सिमिलर नाम है, है ना। अगर आप इसको इससे कनेक्ट कर देंगे तो आपको थोड़ा सा आसानी रहेगी। मन, जो मंडन जी थे वो मंगत सिंह के दरबार में थे। इनके फुटकल कवित सवैये बहुत सुने जाते हैं, पर कोई ग्रंथ अब तक प्रकाशित नहीं हुआ है। मतलब इन्होंने भी फुटकल कवित सवैये लिखे हैं, कोई ग्रंथ इनमें नहीं प्रकाशित करवाया हुआ है अब इनका। पुस्तकों की खोज में इनके पांच ग्रंथों का पता लगता है। रत्न रस रत्नावली, रसविलास, जनक पच्चीसी, जानकी जू को ब्याह और नैन पचासा। ठीक, प्रथम दो ग्रंथ रस निरूपण पर हैं, नाम से ही पता चल रहा है दोनों में रस और रस आया है। ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि जहाँ पे रस शब्द आया है ग्रंथ में तो वो रस निरूपण संबंधी ही ग्रंथ हैं या उनके नामों से ही प्रकट होता है। संग्रह ग्रंथों में इनके कवित्व सवैये बराबर मिलते हैं। जय जय सुखद दुखद अब तई तई कवि मंडन बिछुरत जतपति पद भी इन्हीं, यह पद भी इनका मिलता है। अब ये पद आपको याद रखना है, ठीक है। जय जय सुखद दुखद सब तई तई कवि मंडन बिछुरत जदुपति, ठीक है। अगर पूरा दे दिया तो आप मंडन के नाम से पहचान जाएंगे, लेकिन ये आप जय जय सुखद दुखद अब तई तई अगर इतना दे देंगे तो आपको याद करने समझने में दिक्कत होगी, इसलिए इसको याद रखिएगा। इससे जान पड़ता है कि कुछ और पद भी इन्होंने रचे हैं। जो पद इनके मिलते हैं उनमें उनमें ये बड़ी सरस कल्पना तथा भावुक कवि जान पड़ते हैं। इनकी भाषा बड़ी स्वाभाविक, चलती और व्यंजनापूर्ण होती है। उसमें कवियों और कवियों सा शब्द भंडार नहीं दिखाई पड़ता है। एक सवैया देखिए।
अली हो तो गई जमुना जल को, सो कहा सो कहा कहो वीर विपत्ति परी। घहराय के कार्य घटा उनई, इतने में गागरी सीस धरी। रपट्यो पग घाट चढ़्यो न गयो, कवि मंडन हवे के बिहाल गिरी। चिरजीवन तु नंद की बारो अरी, गही भाह गरीब ने धाड़ी खरी। ठीक है, इनके सवैया है। मंडन के बाद हम बात कर लेते हैं मतीराम की। मतीराम और कुछ इनमें से कुछ कवियों का मैं पहले वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन अब ये क्योंकि सीरियल चल रहा है तो मैं सीरियल तोड़ना नहीं चाह रही थी, इसलिए बनाती चल रही हूँ। मतीराम ये रीतिकाल के प्रमुख कवियों में हैं और चिंतामणि तथा भूषण की भाई परंपरा से प्रसिद्ध हैं। ये तिकवापुर जिला कानपुर में संवत सोलह के लगभग उत्पन्न हुए थे। बहुत दिनों तक ये जीवित रहे। ये बूंदी के महाराज भाव सिंह के यहाँ बहुतेरे बहुत काल तक रहे और उन्हीं के आश्रय में अपना ललित ललाम नामक अलंकार ग्रंथ संवत सोलह सौ सत्रह सौ सोलह और 1745 के बीच किसी समय बनाया। मतलब समय कंफर्म नहीं है, इन्होंने सोलह सौ सत्रह सौ सोलह से 1745 के बीच में कभी लिखा था। और इनका जो ये ललित ललाम है ये अलंकार संबंधी ग्रंथ है, ये ध्यान रखिएगा। इनका छंदसार नामक पिंगल ग्रंथ महाराज शंभुनाथ सोलंकी को समर्पित है। इनका परम मनोहर ग्रंथ रसराज किसी को समर्पित नहीं है। ठीक है, रसराज, मतीराम का रसराज किसी को समर्पित नहीं है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। इसके इसके अतिरिक्त इनके दो ग्रंथ और भी हैं, साहित्य सार और लक्षण श्रृंगार। बिहारी सतसई के ढंग पर इन्होंने मतीराम सतसई भी बनाई, जो हिंदी पुस्तकों की खोज में मिली है। ठीक है, इससे दोहे सरसता, इनके इसके दोहे सरसता में बिहारी के दोहों के समान ही हैं। मतीराम के जो दोहे हैं वो सरसता में बिहारी के दोहों के समान ही हैं। ठीक है, मतीराम की रचना की सबसे बड़ी विशेषता आ, सबसे बड़ी विशेषता ये है कि उसकी सरलता अत्यंत स्वाभाविक है। ना तो उसमें भावों की कृत्रिमता है ना भाषा की। भाषा शब्द भंडार से सर्वथा मुक्त है। केवल अनुप्रास के चमत्कार के लिए आसक्त शब्दों की भर्ती कहीं नहीं है। मतलब सिर्फ अनुप्रास के लिए जरूरत है इसलिए शब्दों को जबरदस्ती डाल दिया गया, ऐसा कहीं नहीं दिखता है। जितने शब्द और वाक्य हैं वे भी भाव व्यंजना में ही प्रयुक्त हैं। रीति ग्रंथ वाले कवियों में इस प्रकार की स्वच्छ चलती और स्वाभाविक भाषा कम कवियों में मिलती है।
पर कहीं कहीं वह अनुप्रास के जाल में बेतरा दकड़ी पाई जाती है। सारांश ये है कि मतीराम की किसी स्निग्ध और प्रसादपूर्ण भाषा रीति का अनुसरण करने वालों में बहुत ही कम मिलती है। ठीक है, एक लाइन में आप इसकी विशेषता अपनी कॉपी पे जब नोट्स बनाएं तो लिखें, है ना। भाषा के ही समान मतीराम के ना तो भाव कृत्रिम और ना ही उनके व्यंजक व्यापार और चेष्टाएं, मतलब मतीराम में कुछ भी कृत्रिम नहीं है। भावों को आसमान पर चढ़ाने और दूर की कौड़ी लाने के फेर में ये नहीं पड़े हैं। नायिका के विरह ताप को लेकर बिहारी के समान इन्हों मजाक इन्होंने नहीं किया है। इनके भाव व्यंजक व्यापारों की श्रृंखला सीधी और सरल है, बिहारी के समान चक्करदार नहीं। वचन वक्रता भी इन्हें बहुत पसंद ना थी। जिस प्रकार शब्द वैचित्र को ये वास्तविक काव्य से पृथक वस्तु मानते थे, उसी प्रकार ख्याल की झूठी बारीकी को भी। इनका सच्चा कवि हृदय था। ये यदि समय की प्रथा के अनुसार रीति की बंधी लीकों पर चलने के लिए विवश ना होते तो अपनी स्वाभाविक और अपनी स्वाभाविक प्रेरणा के अनुसार चलते तो और भी स्वाभाविक और सच्ची भाव विभूति दिखाते, इसमें कोई संदेह नहीं। उस समय कवियों की एक व्यवस्था होती थी कि उनको रीति की बंधी लकीरों पर ही चलना होता था। तो अब कहीं ना कहीं जब आप किसी बंधी लकीर में चलेंगे तो कहीं ना कहीं कृत्रिमता तो आएगी ही। शुक्ल जी कह रहे हैं अगर ये व्यवस्था उनके पास ना होती तो इनकी जो भाषा थी वो और भी स्वाभाविक होती। भारतीय जीवन से छांट कर लिए हुए कुछ मर्मस्पर्शी चित्रों में जो भाव भरे हैं वे समान रूप से ही सबकी अनुभूति के अंग हैं। और जितना आप एक कवि की कविताओं की जितनी अच्छे से अनुभूति दूसरा कर सकता है उतना ही वो कविताएं सरल मानी, अच्छी मानी जाती हैं। रसराज और ललित ललाम मतिराम के ये दो ग्रंथ बहुत प्रसिद्ध हैं, क्योंकि रस और कुछ तबीयत वो है इसलिए थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा शायद आपको वीडियो, क्योंकि रस और अलंकार की शिक्षा में इनका बराबर उपयोग होता चला आया है। वास्तव में अपने विषय के अनुपम ग्रंथ हैं। उदाहरणों की रमणीयता और अनायास रसों और अलंकारों का अभ्यास होता चलता है।
रसराज तो का तो कहना ही क्या। ललित ललाम में भी अलंकारों के उदाहरण बहुत सरस और स्पष्ट हैं। इसकी सरसता और स्पष्टता के कारण ये दोनों ग्रंथ इतने सर्वप्रिय हो रहे हैं। रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों में पद्माकर को छोड़कर किसी भी कवि में मतिराम की सी चलती भाषा और सरल व्यंजना नहीं मिलती है। ठीक है, रीतिकाल के प्रतिनिधि कवियों की बात की जाए तो पद्माकर में और मतिराम में चलती और सरल व्यंजना पाई जाती है, बाकी ज़्यादातर में ये नहीं पाई जाती है। बिहारी की प्रसिद्धि का बहुत कुछ कारण वाक्य वैदग्ध्य है। दूसरी बात यह है कि उन्होंने केवल दोहे कहे हैं, इससे उनमें वह नाद सौंदर्य नहीं आ सका जो कवित्त सवैये की लय द्वारा संगठित होता है। मतिराम की कविता के कुछ उदाहरण नीचे दिए हैं। कुंदन को रंग फीको लगे, झलके अति अंगन चारु गुराई। आखिन में अलसानी चितौनी में मंजुल बिलासन की सरसाई। को बिन मोल बिकात नहीं, मतिराम लहे मुस्कान मिठाई। ज्यो ज्यो निहारिये नेरे हवे नैननी, त्यों त्यों खरी निकरे सी निकाई। बहुत ये पूछी जाने वाली पंक्तियाँ कुंदन को रंग फीको लागे अक्सर आपके उसमें पूछ दी जाती हैं, ध्यान रखिएगा उनको। क्यों इन आखिन सो निसंक हवे, मोहन को तन तापिन पीजे। नेक निहार कलंक लगे, यही गांव बसे कहूँ के कैसे के जीजे। होत रहे मन यो मतिराम कहूँ, बन जाए बड़ो तप कीजे। हवे बनमाल हिये लगाइए, अर मुर, हवे मुरली अधरा रस पीजिए। इसके बाद ये और इनकी कई सारी दी हुई हैं, इनको आप लोग देख लीजिएगा क्योंकि सारे मैं रीतिकाल में नहीं पढ़ती चलूँगी। इसके बाद बात कर लेते हैं भूषण की। भूषण वीर रस के प्रसिद्ध कवि और चिंतामणि और चिंतामणि और मतीराम के भाई थे। इनका जन्मकाल संवत सोलह सौ साठ सत्तर है। चित्रकूट के सोलंकी राजा रुद्र ने इन्हें कवि भूषण की उपाधि दी थी, तभी से ये भूषण के नाम से ही प्रसिद्ध हो गए। ठीक है, इनका असली नाम क्या था इसका पता नहीं है। कई ये कई राजाओं के यहाँ रहे, अतः इनके मन के अनुकूल आश्रयदाता जो इनके वीर काव्य के नायक हुए छत्रपति महाराज शिवाजी मिले। मतलब ये रहे तो कई राजाओं के यहाँ, लेकिन जिस तरह के ये वीर काव्य हेतु नायक चाहते थे वो इनको छत्रपति शिवाजी लगे। पन्ना के महाराज छत्रसाल के यहाँ भी इनका बड़ा मान हुआ। कहते हैं कि महाराज छत्रसाल ने इनकी पालकी पे अपना कंधा लगाया था, जिस पर इन्होंने कहा था शिवा को बखानो की बखानो छत्रसाल को, है ना। ऐसा प्रसिद्ध है कि इन्हें एक एक छंद पर शिवाजी लाखों रुपए से शिवाजी से लाखों रुपए मिले। इनका परलोक 1772 में माना जाता है। रीतिकाल के भीतर श्रृंगार रस की ही प्रधानता रही। कुछ कवियों ने अपने आश्रयदाताओं की स्तुति में उनके प्रताप आदि का प्रसंग में उनकी वीरता का भी थोड़ा बहुत वर्णन अवश्य किया है, पर वह शुष्क शुष्क प्रथा पालन के रूप में होने के कारण ध्यान देने योग्य नहीं है। मतलब सिर्फ प्रथा क्योंकि करनी थी, बड़ाई राजाओं की कर, प्रताप का वर्णन करना था तो उन्होंने कर दिया, लेकिन बहुत अच्छा नहीं है, बहुत ध्यान देने योग्य नहीं है। ऐसे वर्णनों के साथ जनता के हृदय हार्दिक सहानुभूति कभी नहीं हो सकती। पर भूषण ने जिन दो नायकों की कृति को अपने वीर काव्य का विषय बनाया वो अन्याय दमन में तत्पर हिंदू धर्म के संरक्षक दो इतिहास प्रसिद्ध वीर थे। उनके प्रति भक्ति और सम्मान की प्रतिष्ठा हिंदू जनता के हृदय में उस समय भी थी और आगे भी बराबर बनी या रहेगी या बढ़ती जाएगी। इसी से भूषण के वीर रस की उद्गार सारी जनता के हृदय के संपत्ति हुए। समझ रहे हैं ना, क्योंकि वो वास्तव में पूरी जनता के नायक थे जिन्हें भूषण ने अपना नायक बनाया। इसीलिए सारी जनता ने उनके जो हृदय के उद्गार निकले उसको अपनी संपत्ति बना लिया, यानी उनके अपने जो काव्य थे उनको अपनी संपत्ति बना लिया। भूषण की कविता कवि कीर्ति संबंधी एक अविचल सत्य का दृष्टांत है, जिसकी रचना को रचना जनता का हृदय स्वीकार करेगा उस कवि की कीर्ति तब तक बराबर बनी रहेगी जब तक स्वीकृत बनी रहेगी, है ना। क्या संस्कृत साहित्य में, क्या हिंदी साहित्य में सहस्त्रों कवियों ने अपने आश्रयदाता और राजाओं की प्रशंसा में ग्रंथ रचे, जिनका आज तक पता नहीं है। पुरानी वस्तु खोजने वालों को ही कभी-कभी किसी राजा के पुस्तकालय में, कहीं किसी के घर के कोने में, उसमें से दो चार इधर उधर मिल जाती हैं, जिसमें भोज ने दान दे देकर अपनी इतनी तारीफ कराई, उनके चरित्र काव्य भी कवियों ने लिखे होंगे, पर उन्हें आज कौन जानता है।
शिवाजी और छत्रसाल की वीरता के वर्णनों को कोई भी कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता है। कोई ये नहीं कह सकता है कि इन्होंने खुशामद करने के लिए लिखी। वे हिंदू आश्रयदाताओं की प्रशंसा के प्रथा के अनुसरण मात्र नहीं है। इन दोनों वीरों का जिस तरह उत्साह के साथ सारी हिंदू जनता स्मरण करती है, उसी की व्यंजना भूषण ने की है। वे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि हैं। जैसा कि आरंभ में कहा गया है कि शिवाजी के दरबार में पहुंचने के पहले वे और राजाओं के पास भी रहे। उनके प्रताप आदि की भी प्रशंसा उन्होंने अवश्य ही करनी पड़ी होगी। अब किसी राजा के दरबार में रहेंगे तो प्रशंसा तो करनी ही पड़ेगी, पर वह झूठी थी, इसी से टिक ना सकी। मतलब बार बार शुक्ल जी ये कह रहे हैं कि भूषण जी ने जिन नायकों को चुना था वो नायक वास्तव में जनता के भी नायक थे। यही एक और बहुत बड़ी वजह थी जो आज भी भूषण के काव्य को इतना सम्मान प्राप्त है। पीछे भूषण को अपनी उन रचनाओं से विरक्ति हुई हुई होगी। इनके शिवराज भूषण, शिव शिवा बावनी और छत्रसाल दशक ये ग्रंथ ही मिलते हैं। इनके अतिरिक्त तीन ग्रंथ और कहे जाते हैं, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास और भूषण हजारा। जो कविताएं इतनी प्रसिद्ध हैं उनके संबंध में यहाँ यह कहना है कि वह जितनी ओजस्विनी और वीर दर्पपूर्ण है, पित्त पेषण मात्र ही होगा। मतलब जो खुद इतनी प्रसिद्ध है, अब उसके लिए ये कहा जाए कि वो बहुत ओजस्विनी कविताएं हैं, वीर दर्पपूर्ण है, ये मात्र मतलब एक खाना पूर्ति ही होगी। यहाँ इतना ही इतना कहना यहाँ इतना ही कहना आवश्यक है कि भूषण वीर रस के ही कवि थे। इधर उनके दो चार कवित श्रृंगार के भी मिले हैं, पर वो गिनती के योग्य नहीं है। रीतिकाल के कवि होने के कारण भूषण ने अपना प्रधान ग्रंथ शिवराज भूषण अलंकार ग्रंथ के रूप में बनाया। ये बात बहुत ध्यान दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि रीतिकाल के कवि थे, परंपराओं को उनको निर्वहन करना था, तो इसलिए जो उन्होंने शिवराज भूषण बनाया वो अलंकार ग्रंथ के रूप में बनाया है। पर रीति ग्रंथ की दृष्टि से अलंकार निरूपण के विचार से यह उत्तम ग्रंथ नहीं कहा जा सकता, मतलब जिसका जिस चीज को लेके बनाया बहुत उत्तम कहा नहीं जा सकता है। लक्षणों की भाषा भी स्पष्ट नहीं है और उदाहरण भी कई स्थलों पर ठीक नहीं है। भूषण की भाषा में ओज की मात्रा तो पूरी है, पर वह अधिकतर अव्यवस्थित है। व्याकरण का उल्लंघन है प्रायः है और वाक्य रचना भी कहीं कहीं गड़बड़ है। बहुत ध्यान से देखिएगा, व्याकरणिक दृष्टि से भूषण के जो ग्रंथ हैं वो ठीक नहीं है।
इसके अतिरिक्त शब्दों के रूप में भी बहुत, शब्द के रूप भी बहुत बिगाड़े गए हैं और कहीं-कहीं बिल्कुल गणित के शब्द रखे गए हैं। पर जो कवित इन दोनों से मुक्त हैं वे बड़े ही सशक्त और प्रभावशाली हैं। इतनी कमियों के बाद भी जो जो भी कवित इन कमियों से रह गए हैं मुक्त, वो बहुत सशक्तशाली हैं। इंद्र जिमी जंब पर, बाणव शुभ अंब पर, रावण सदम्भ पर रघुकुल राज है। पौनी वारी वाह पर, शंभुरति नाह पर, ज्यों सहस्त्र बाहु पर राम द्विज राज है। दावा द्रुम तंड पर, चीता मृग झुंड पर, भूषण विदुंड पर जैसे मृग राज है। तेज सम अंश पर, कान्ही जीमी कंस पर, ज्यो मलेच्छ वंश पर शेर शिव राज है, है ना। दाढ़ी के रखैयन की दाढ़ी सी रहती छाती, बाढ़ी मर जात जस हद हिंदवाने की। काढ़ी गई रैयत के मन में कसक, सब मिट गई ठसक तमाम तुरकाने की। भूषण बनत दिल्लीपति दिल धक धक, सुनी सुनी धाक शिव राज मर्दाने की। मोटी भई चंडी बिन चोटी के चबाए शीस, खोटी भई संपत्ति चकत्ता के घराने की। सबन के ऊपर सबन के ऊपर ही ठाड़ो रही को जोग, ताही खरो कियो जाए जारन की नियरे। जानि गैर मिसिल गुसीले घुसा धारी उर, कीन्हो न सलाम न बचन बोल सियरे। भूषण बनत महावीर बालकन लाग्यो सारी पात साही के उड़ाए गए जियरे। तमक ते लाल मुख शिवा को निखर निखरी भयो, स्याह मुख नौ रंग सिपाह मुख प्यारे। और बहुत सारे दिए हैं। दारा की न दौर की रार नहीं खजबे की, बांधिबे को नहीं है कींधो मीर सहवाल को। मीठ विश्वनाथ को न बास ग्राम गोकुल को, देवी को न देहराना मंदिर गोपाल को। गाढ़े गाढ़े गीड़ गाढ़े गढ़ लीनो अरु बैली कतलाम कीने, ठौर ठौर हासिल उगाहत है साल को। बूढ़ती है दिल्ली सो संभारो क्यों ना दिल्ली पति, धक्का आने लग्यो शिवराज महाकाल को। दिल्ली दह सती चित चाही कर सती है, बिलखी बदन बिलखत विजयपुर पति।
फिरत फिरंगन की नार फरकती है, थर थर कापत कुतुब शाही गोलकुंडा। हरसी हर हरि हबस भूप भीर भर कती है, राजा शिवरास के नगारन की धाक सुनी, कहते बाद साहन की छाती धर करती है। ठीक है, इसके बाद ही बहुत सारे हैं, आप लोग इनको देख लीजिएगा। ठीक है, आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त कर रही हूँ। आगे आगे हम कुलपति मिश्र जी की बात अपने अगले वीडियो में करेंगे। आप लोगों के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।